हेलो दोस्तों रेश्मा बुटिक चैनल में आपका एक बार फिर बहुत-बहुत स्वागत है आज हम आपको सिकाने वाले हैं एक तावीज वाला गला जो हम गोटा पट्टी के जरीए बनाने वाले हैं तो ये हमने अपने पेश्टी बुकरम काट रखा है जिसकी लंबाई चौड़ाई है खरीब 8 इंज जिसकी लंबाई है तावीसकी और हम अपने गले जिसको हमने बना रखा है गला तो ये गले की लंबाई है हमारे 5 इंच और चौडाई है 5 इंच तो चलिए हम इसको भी स्टार्ट करते हैं तो हम अपनी इस बुकरम को इस कपले पे इस सिलाई के जरीए इसको चुपका लेंगे और उसके बाद इस पट्टी को भी अपने कपड़े पे सिलाई लगा के और चुपका लेंगे तो चलिए हम इस्टार्ट रते हैं यह हमारी सिलाई लग चुकी है हमने बड़ती कपला इस तरह काट दिया है काटने बाद में इस तरह से हम फोल्ड करके बीच में अपने इसको एक नाखून के जरीए क्रीज बना लेंगे क्रीज बना के हमने बीच में कट लगा रखाए इसी तरह हमें अपनी इस पट्टी पर अपना कपला जमाना है इस पिरकार अगर आपका बुक्रम चपकने वाला है तो आप इससे चपका भी सकते हैं और प्रेश से इस तरह से लॉट सकते हैं तो हम इसको इस तरह से प्रेस से अपने सलाई से इसको लॉट लेंगे इस परकार इस परकार इस परकार बनाएं यह हमारी पट्टी हो चुकी है तयार अब हो इसे हम अपनी कुर्टी में लगाएंगे हमें अपनी पट्टी तयार करने के बाद हम इसको अपने लेस को लगाएंगे इस परकार इस तरहां आपनी पूरी पट्टी पर इस तरहां हमने अपनी पट्टी के कmplite कर लिया अब हम अपने गोड़ा पट्टी को नहीं बशार भुटा उस तरहां कि हम लगाते हैं इस कउना इस परकार इसको कोणा बना लेंगे इहां रुट सफाई से कोना हमारा इस तरह कोना हमें इधर मोड़ना है और इसको कोना बना लेना है इस पर गार इसको सीधी सिलाई लगा लेंगे यहां से उसको हम कट कर देंगे और अब हमें अपनी कुर्ती में हमने अपने 20 सेंटर में कट लगाया हुआ है यहां पर और इस पर हमारे गले का यह लमबाई है इसकी इस तरह से हम इसको रखके देख लेंगे और इससे एक इंच उपर हम निशान लगा देंगे परकार और निशान लगाने के बाद में हम इसको अपनी पट्टि को 20 सेंटर मिला चुपका देंगे और 20 सेंटर मेस है आपने जो कुला कर यहां से को पूर है देगके यहां से लग यहां तक लगा देंगे इसला ही हुई कम्प्लीट है यहां पर अब हम अपना جो हमारा गला है वह हम इस कुड़ी पर अपने अब दंग को कुट्का लगा रखा है कुट्का दोनों को मिला लेंगे इस परकार और बीज का सेंटर देखके और इस पर हम पहले हैं कच्छी सिलाई लगा कर रोक देंगे अब हमें अपना धागा कट करके और हमें इस पर पूरी सिलाई लगा देना है अब हमें एक पैर का मारदन छोड़के इसको कट करके बाकी कपला इसमें से बाहर लिकाल लेना है और हमें अपनी गोलाई पर यहां कुट के मार देना इस परकार कट जो हमें गला सीधा करने परिशानी ना हो अब हमें इसमें पलट के सिलाई लगा देना है इस परकार अब हमें अब हमें अब हमें अब हमें इसमें ईसमें आप लोड़के इसमें पलट कर दो ना है कि गला हुआ हमारा कम्प्लीट अब हमने अपने हां ताब इसके ओपर लगाएंगे छोड़ शोड़े बटन तो चलिए हम अपने बटन तयार करते हैं तो दोस्तो हमने अपने बटन मन रखे हैं हमने गिलू टपका रखा है अब हम इस तरह से अपने बटन चपका देंगे इस परकार इस प्रकार ये गिलू से बटन छुटते नहीं है ये बहुत मजबूत रहते हैं आप अच्छी तरह आगा चुपका ले तो दोस्तो हमारे बटन लग चुके हैं आपको हमारे डिजैन कैसा लगा प्लीज हमें कमेंट्स करके बताएं और हमारे वीडियो को लाइक और शेयर करे और हमारे चनल को सब्सक्राइब करके हमें सब्सक्राइब करें बेल आइकन पर किलिक करना ना भूलें जिसको कल को कोई भी कभी भी हम आपके लिए जो भी वीडियो अफ्लोड करें सबसे पहले मिले आपको ठैंक यू